हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल the exam tak पे। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग Bihar Police का जो री एग्जाम होने वाले हैं अगस्त महीने में, उसके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 13 जो कि एडिटेरिया पब्लिकेशन का वॉल्यूम 2 का जो है आज की इस वीडियो में कवर कराने वाले हैं। इसमें टोटल जो है 100 प्रश्न होंगे और सभी को डिटेल के साथ हम आज इस वीडियो में कवर कराने वाले हैं, तो आप लोग वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। इसमें टोटल 27 प्रैक्टिस सेट है और आज का जो वीडियो होने वाला है ये प्रैक्टिस सेट नंबर 13 होने वाला है। इससे पहले हमने जो है ऑलरेडी प्रैक्टिस सेट नंबर 1 से 12 तक कवर करा दिया है। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो आप रिवीजन के लिए भी देख सकते हैं। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में दे दिया जाएगा। वहाँ से जो है आप लोग प्रैक्टिस सेट नंबर 1 से 12 तक देख सकते हैं। और आज का जो वीडियो होने वाला है ये मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो आप लोग वीडियो को देखना ना भूलिएगा और चैनल को पहली बार ज्वाइन किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। साथ ही जो है बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि इसमें जितने भी वीडियो अपलोड किए जाएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता दूं कि जिस भी क्वेश्चन का आपको आंसर पता हो उसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। और लास्ट में आपको कमेंट में बताना है कि वीडियो कैसी लगी, साथ ही जो है आपने आज के इस प्रैक्टिस शीट में कितने स्कोर किए, इसका जो है डिटेल आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए फ्रेंड, आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
पहला प्रश्न है, ये मैथ का प्रश्न है और मैथ का सारे प्रश्न जो है आप खुद से बना लीजिएगा। मैं जो है सारे प्रश्न का आंसर बता देता हूँ और जीके जिसको मैं डिटेल के साथ कराने वाला हूँ। पहला प्रश्न है कि एक व्यापारी अपने माल को लागत मूल्य से 40% अधिक अंकित करता है और अंकित मूल्य पर जो है 70% सामान बेचता है और शेष माल को जो है अंकित मूल्य पर 40% छूट देकर जो है बेचता है, तो उसका जो है लाभ प्रतिशत कितना होगा। इसमें लाभ परसेंट जो आएगा ये आएगा 23.2%। इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला है एक धातु एक पाइप की लंबाई, धातु के पाइप की लंबाई जो है ये 7.56 मीटर है और इसकी बाहरी और आंतरिक त्रिज्या है जो कि 2.5 सेंटीमीटर और 1.5 सेंटीमीटर है। यदि धातु के 1 सेंटीमीटर क्यूब का वजन जो है 7.5 ग्राम है तो पाइप का वजन क्या होगा। इसमें पाइप का जो वजन होगा ये 71.28 किलोग्राम होगा। अगला है कि ए और बी अकेले अकेले जो है किसी कार्य को क्रमशः 12 दिन में और 16 दिन में कर सकते हैं। ए जो है शुरू करेंगे काम को और यदि वे बारी बारी से प्रत्येक दिन कार्य करते हैं तो काम पूरा करने में जो है कितना दिन का समय लगेगा। इसमें बारी बारी से करने पे जो है काम करने में टोटल समय ये 13.2/3 दिन लगेगा। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि एक त्रिभुज के कोणों का अनुपात जो है ये 3:4:8 है, तो यह जो है त्रिभुज किस प्रकार का त्रिभुज है।
ये त्रिभुज जो हो जाएगा ये अधिक कोण त्रिभुज हो जाएगा, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि साइन 5 थीटा बराबर जो है कॉस 15 डिग्री माइनस 3 थीटा है, तो यहाँ पे थीटा का मान ज्ञात करना है। थीटा का मान जो यहाँ पे हो जाएगा ये 20 डिग्री हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि ए रेशियो बी बराबर 5:8 है और सी रेशियो बी बराबर 4:3 है, तो ए बी सी बराबर क्या होगा? इसमें ए और बी और सी का रेशियो जो होगा और ये हो जाएगा 15:24:32, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि एक्स के मान के लिए संख्या जो है और ये दिया हुआ है और इसमें जो एक्स के स्थान पे क्या भराएगा जो कि 11 से पूर्णतः विभाज्य हो जाए, तो 11 से विभाज्यता का नियम है ये जो है एक अंक छोड़कर जो सभी संख्याओं का योग और इसमें जो संख्याओं का योग आएगा उसका अंतर 0 या फिर 11 से विभाज्य होगा, तो ये संख्या जो है 11 से पूर्णतः विभाज्य हो जाएगा। इसका राइट आंसर मैं बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 3। अगला है कि 2 वर्षों के लिए जो है 12% वर्ष की दर से 1 रुपया पर जो है चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर 18 है, तो इसमें जो है एक्स का मान ज्ञात करना है। एक्स का मान जो मूलधन आ जाएगा, इसमें मूलधन आएगा 1250 रुपया। अगला प्रश्न है पी क्यू आर क्रमशः जो है 500 रुपया, 330 रुपया, 700 रुपया का जो है निवेश करते हैं। यदि पी को जो 75 रुपया लाभ प्राप्त होता है तो जो है क्यू को कितना मिलेगा? इसमें क्यू की बात करें तो इसमें क्यू को जो है ये 94.50 रुपया मिलेगा, 94.50 रुपया, जो कि ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि ये जो है रीजनिंग का प्रश्न है, सक्सेसिव को जो है सभी अक्षरों के कुल कितने प्रकार से जो है सजाया जा सकता है ताकि जो है सभी स्वर साथ साथ हों। इसमें सभी स्वर साथ साथ जो हो जाएंगे ये 50 40 हो जाएंगे, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है यहाँ पे हिंदी का प्रश्न है, कहता है कि आषाढ़ का दिन ये जो है किसकी रचना है? आषाढ़ के दिन की बात करें ये जो रचना है ये मोहन राकेश की रचना है, मोहन राकेश, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हरिशंकर परसाई साहित्य के किस विद्या के जो है प्रसिद्ध हैं? ये जो प्रसिद्ध है ये है व्यंग्य के लिए, व्यंग्य, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हरिशंकर परसाई जो कि 1924 से 1995 तक थे और ये हिंदी गद्य साहित्य के व्यंग्यकारों की सूची में जो है अग्रण्य थे और इसके व्यंग्य विषय सामाजिक एवं राजनीतिक विषय पर था। अगला कि हमेशा एक वचन से इस्तेमाल होने वाला शब्द का चयन करना है। एक वचन से जो है इस्तेमाल होने वाला शब्द ये जो है वर्षा और जनता, जो कि एक वचन से इस्तेमाल होने वाला शब्द है। जयशंकर प्रसाद की पहली कहानी कौन सी है? जयशंकर प्रसाद की बात करें तो इनकी पहली कहानी जो था ये ग्राम था, ग्राम, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जयशंकर प्रसाद हिंदी साहित्य के छायावाद के 4 स्तंभों में से एक है और ये जो है सन 1912 ईस्वी में इंदु में उनकी पहली कहानी जो कि ग्राम प्रकाशित हुई थी।
अगला कि मानक भाषा के दृष्टि से अशुद्ध शब्द का चयन करना है। इसमें अशुद्ध शब्द जो है ये हिंदू, इस प्रकार से जो है हिंदू नहीं लिखा जाता है। हिंदू की बात करें तो हिंदू जो है ये इस तरह से लिखा जाता है, हिंदू। अगला प्रश्न है कि वृषभानुजा, वृषभानुजा जो है ये किस शब्द का समानार्थी है? वृषभानुजा की बात करें तो वृषभानुजा जो है ये राधा शब्द का समानार्थी है, तो राधा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला कथा सम्राट प्रेमचंद्र का वास्तविक नाम क्या था? कथा सम्राट प्रेमचंद्र की बात करें तो इनका वास्तविक नाम जो था ये धनपत राय था। धनपत राय ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो है नवाब राय तथा मुंशी प्रेमचंद के नाम से भी जाने जाते थे। अगला कृष्ण शब्द की स्त्रीलिंग शब्द पहचानिए। कृष्ण का स्त्रीलिंग शब्द जो हो जाएगा ये कृष्णा हो जाएगा। कृष्णा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है तरंग शब्द का सही समानार्थी चयन करना है। तरंग की बात करें इसका सही समानार्थी जो हो जाएगा उर्मी हो जाएगा। उर्मी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि माखनलाल चतुर्वेदी को उनकी किस रचना पर जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? इन्हें जो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है ये हिमतरंगिणी के लिए मिला है, तो हिमतरंगिणी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है इंग्लिश का प्रश्न है, इसमें जो है हिंदी करना है। While I was reading the light went out, इसका जो राइट ट्रांसलेशन हिंदी में हो जाएगा ये हो जाएगा जब मैं पढ़ रहा था तो बिजली जो है ये चली गई। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है the correct option, इसमें जो चेक करना है choose the compounds noun. Compounds noun कौन सा है ये चूज करना है। इसमें कंपाउंड्स नाउन जो हो जाएगा चेक आउट, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला make the adjective of a word nerve and choose the best option. Nerve का जो बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा एडजेक्टिव ये हो जाएगा नर्वस, नर्वस ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि the loan will be, इसमें the loan will be sanctioned by the blank, इसमें जो बैंक, इसमें जो करेक्ट एडजेक्टिव को चूज करना है। इसका करेक्ट एडजेक्टिव जो हो जाएगा ये the bank will sanction the loan, option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है choose the word antonyms in meaning the given word. Vital की बात करें, बीटल का एंटोनिज्म जो हो जाएगा, बीटल का एंटोनिज्म जो होगा ये होगा इनइम्पोर्टेंट, अनइम्पोर्टेंट, ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बीटल मतलब होता है इम्पोर्टेंट यानी महत्वपूर्ण, तो इसका जो राइट। अगला क्वेश्चन है I have lived in the this town Khalistan child, इसमें जो है सिंस का प्रयोग किया जाएगा। सिंस का प्रयोग इसलिए किया जाएगा क्योंकि इसमें जो है इसमें पॉइंट ऑफ टाइम का बोध हो रहा है, इसलिए जो इसमें सिंस का प्रयोग किया जाएगा। अगला the shopkeepers deals खाली स्थान बुक्स, इसमें इन का प्रयोग किया जाएगा, इन, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है this chair seems to be made of खाली स्थान बट is it जो है इजंट, इसमें जो है आयरन का प्रयोग किया जाएगा। This chair seems to be made of iron but is it जो है इजंट। अगला है कि choose the correct meaning of the idioms to take heart, to take heart का जो आइडम्स हो जाएगा ये हो जाएगा टू बिकम होपफुल, ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है transform the sentence given below without changing in meaning this book is difficult, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये this book is not very easy, यानी ये डिफिकल्ट है, this book is difficult यानी जो है this book is not very easy. अगला है द्रव चालित ब्रेक किस पर निर्भर करता है। द्रव चालित ब्रेक की बात करें ये जो है पास्कल के नियम पर आधारित होता है, तो पास्कल का नियम ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो है बंद बर्तन में यदि द्रव हो या फिर उस पर दाब लगाया जाए तो जो वह समान रूप से समान परिणाम में सभी दिशाओं में जो है संचरित होते हैं। और ये जो पास्कल का नियम कहता है, पास्कल का नियम पर जो है हाइड्रोलिक लिफ्ट, प्रेस, ब्रेक आदि कार्य जो है करता है। समान गहराई पर द्रव का जो है दाब ये द्रव के घनत्व पर निर्भर करता है। ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि एक गोला, एक शंकु तथा जो एक वृत्तीय प्लेट, ये जो तीनों एक ही पदार्थ के बने हैं तथा जो उनका द्रव्यमान समान है, तीनों को प्रारंभिक रूप से समान उच्च ताप तक जो है ये गर्म किया जाता है। तो ये क्या होगा? इसमें जो होगा प्लेट सबसे तेजी से जो है ठंडा होगी और गोला जो है सबसे धीरे ठंडा होगा। इसका right answer option number C हो जाएगा। अगला सरल आवर्त गति का आवर्तकाल जो है ये किस पर निर्भर करता है? सरल आवर्त गति के आवर्तकाल की बात करें तो ये जो निर्भर करता है ये द्रव्यमान पे निर्भर करता है। द्रव्यमान ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो है इस गति का आवर्तकाल आयाम, ऊर्जा एवं जो है कला नियतांक पर जो है निर्भर नहीं करता है, ये सभी पर जो है निर्भर नहीं करता है। अगर पूछे स्थितिज ऊर्जा तो ये जो होता है हाफ, अगर आपसे गतिज ऊर्जा पूछे तो काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ mv square. अगला प्रश्न है कि किसी तनी हुई डोरी में अनुप्रस्थ तरंग की चाल होती है। किसी तनी हुई डोरी की बात करें इसमें जो अनुप्रस्थ तरंग होती है ये तनाव के वर्ग मूल के अनुक्रमानुपाती होती है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ध्वनि जो है ये अनुदैर्ध्य तरंग है। ध्वनि की चाल जो है सबसे अधिक ठोस में होता है। ध्वनि निर्वात में जो है ये गमन नहीं करती है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला है कि एक मनुष्य जो कि 5 मीटर लंबा है उसे जो है अपना पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए निम्न में से किस न्यूनतम ऊंचाई का जो है समतल दर्पण आवश्यक होगा। इसमें जो समतल दर्पण आवश्यक होगा ये 2.5 मीटर का होगा, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है अतिचालक की चालकता ये जो है होती है। अतिचालक की चालकता की बात करें ये जो है अनंत होती है, अनंत, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
और जिस तापमान पर जो है चालक पदार्थ या फिर अर्धचालक अतिचालक की भांति व्यवहार करता है इसे जो है क्रांतिक तापमान कहते हैं। और अतिचालक की खोज जो कि के ओन्स नामक वैज्ञानिक के द्वारा किया गया था। वर्तमान समय में जो है बहुत सारे ऑक्साइड सुपर कंडक्टर हैं, जैसे कि Ba2Cu3O7, Nb3Sn, Ti2CO, ये सभी जो है वर्तमान में ऑक्साइड सुपर कंडक्टर हैं। अगला है कि पृथ्वी की सतह से डी गहराई पर जो है गुरुत्वीय त्वरण होगा। इसमें जो पृथ्वी की सतह से डी गहराई तक जो है गुरुत्वीय त्वरण का मान जो हो जाएगा ये हो जाएगा option number A GR square बटे R minus D का होल स्क्वायर। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और पृथ्वी की गहराई पर जाने पर पृथ्वी के द्रव्यमान में जो है कमी आती है, जिससे जो है गुरुत्वीय त्वरण के मान में भी कमी आती है। अगला प्रश्न है कि यदि एक पिंड का संवेग जो है 100% जो है बढ़ा दिया जाए तो इसके गतिज ऊर्जा में जो है क्या बढ़ोतरी होगी। जब किसी पिंड का संवेग जो है ये 100% बढ़ा दिया जाएगा तो इसका गति ऊर्जा में जो है गतिज ऊर्जा में ये 300% की वृद्धि हो जाएगी। तो 300% ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि दो पतले उत्तल लेंस संपर्क में है, इसके बाद जो है इन्हें अलग कर समकक्षीय रूप में रखा जाता है तो जो है संयोजक की क्षमता होगी, इसमें संयोग की क्षमता जो होगी ये होगी घट जाएगी। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है किसी वस्तु की वह न्यूनतम गतिज ऊर्जा जिसका जो है द्रव्यमान यम है, जिससे ये जो है पलायित हो जाएगा। इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा MGR, option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में धातु नहीं है। इसमें धातु की बात करें, इसमें धातु जो है ये गैलियम है और टाइटेनियम है, परंतु इसमें जो है बोरॉन ये धातु नहीं है, तो बोरॉन इसका ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये सभी धातु जो है ये 13वें वर्ग के धातु हैं। और गैलियम जो धातु है ये हथेली पर लेने पर ये पिघल जाती है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला कि जल कांच का मुख्य अवयव है। जल कांच के मुख्य अवयव की बात करें तो इसका जो मुख्य अवयव है ये सोडियम सिलिकेट है। सोडियम सिलिकेट ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कांच अतिशीतित द्रव है। जब सोडियम एवं कैल्शियम सिलिकेट को उच्च तापमान पर द्रवित किया जाता है तो यह जो है धीरे धीरे ठंडा किया जाता है और जो ये कांच का निर्माण करता है। कांच का सूत्र होता है Na2 into जो CaO into 6 SiO2। कांच का जो है धीरे धीरे ठंडा करने पर यह विधि एनीलिंग कहलाता है। अगला प्रश्न है कि सामान्य एल्कोहलों के जो है ऑक्सीकरण से बनता है। सामान्य एल्कोहलों के ऑक्सीकरण से जो बनता है ये एसिड बनता है। एसिड ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि फेरस सल्फेट से लोहा को निम्न में से कौन सा धातु जो है विस्थापित करेगा। इसमें विस्थापित जो करेगा ये Zn करेगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
और अगर पूछे सबसे अधिक क्रियाशील धातु तो ये जो है पोटेशियम होता है। सबसे अधिक अक्रियाशील धातु जो कि सोना होता है। अगला प्रश्न है कि किस तत्व में डी इलेक्ट्रॉन है। डी इलेक्ट्रॉन की बात करें तो ये जो है Fe में है, यानी लोहा में जो है ये डी इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। और इसका परमाणु संख्या जो कि 26 होता है। Fe का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो कि Ar 3d6 4s2 होता है। और ये जो है डी ब्लॉक के तत्व संक्रमण तत्व कहलाते हैं। अगला प्रश्न है कि फेन प्लवन विधि जो है ये किस खनिज की सांद्रता बढ़ाने के लिए प्रयोग की जा सकती है। ये जो प्रयोग की जाती है, ये प्रयोग की जाती है चैल्कोपायराइट की सांद्रता बढ़ाने के लिए। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और चैल्कोपायराइट का सूत्र होता है CuFeS2। यह जो है कॉपर का अयस्क है। हेमेटाइट अयस्क इसका सूत्र होता है Fe2O3। Magnetite अयस्क का सूत्र जो होता है Fe3O4। और कैलामाइन अयस्क का सूत्र होता है ZnCO3। ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, सभी पॉइंट जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला, किसी आवर्त में बढ़ता हुआ परमाणु क्रमांक संकेत करता है। किसी आवर्त में बढ़ता हुआ परमाणु संकेत जो है, परमाणु क्रमांक जो है ये यह संकेत करता है कि विद्युत धनात्मकता गुण घटता है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर विद्युत धनात्मक गुण जो है ये घट जाता है और किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर विद्युत ऋणात्मकता गुण में जो है वृद्धि होती है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला, बॉक्साइट किसका ऑक्साइड खनिज है। बॉक्साइट की बात करें तो ये जो ऑक्साइड खनिज है ये है एल्युमिनियम का। Al option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बॉक्साइट का सूत्र होता है Al2CO3 into 2H2O। ये जो है 13वें वर्ग के तत्व हैं और ये जो है पी ब्लॉक का तत्व है। इसका उपयोग जो है विद्युत एवं ऊष्मा चालक के रूप में किया जाता है। अगला, ताला कुंजी का सिद्धांत, ये जो है संबंधित है। ताला कुंजी के सिद्धांत की बात करें तो ये संबंधित है एंजाइम क्रिया से। एंजाइम क्रिया ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो 1894 में एमिल फिशर ने एंजाइम के विषय में इस सिद्धांत का जो है प्रतिपादन किया था। अगला प्रश्न है कि जीन एक का एक से अधिक फिनोटाइप को प्रभावित करना कहलाता है। ये जो कहलाता है ये प्लियोट्रोपिक कहलाता है, प्लियोट्रोपिक, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जीन जो है ये डीएनए की एक क्रियात्मक इकाई है। जीन जो कि अनुवांशिक की इकाई है। मॉर्गन और ब्रिजेज के अनुसार जो है जीन गुण सूत्र का उपस्थित रहता है। 1909 में जो सर्वप्रथम जोहान्स ने जो है जीन शब्द का प्रयोग किया था। और सभी जीन प्राय जो है डीएनए की बनी होती है। ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला कि सरसों के तेल का तीखापन किसके कारण होता है। सरसों के तेल का तीखापन जो है ये एलिल
एलिल आइसोथियोसाइनेट से के कारण जो होता है सरसों के तेल का तीखापन। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आलू का हरा रंग जो है सोलेनिन के कारण होता है। लहसुन में गंध जो है एलिसिन के कारण होता है। गाजर में लाल रंग जो कि एंथ्रोसाइनिन के कारण होता है। प्याज में पीला रंग जो कि क्वेरसिटिन के कारण होता है। और टमाटर का लाल रंग जो कि लाइकोपिन के कारण होता है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला है विकासवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? विकासवाद के सिद्धांत की बात करिए जो है डार्विन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। तो डार्विन ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और विकासवाद का सिद्धांत जो है 1859 में डार्विन ने स्पेसीजों का उद्भव में जो है प्रतिपादित किया था। इन्होंने जो है प्राकृतिक वर्ण के सिद्धांत द्वारा स्पेसीजों के उद्भव को प्रमाणित करने में जो है सफलता प्राप्त की थी। और योग्यतम की उत्तरजीविता शब्द को स्पेंसर ने दिया था। इस संकल्पना का जो है सबसे पहले समर्थन ये चार्ल्स डार्विन द्वारा किया गया था। ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है प्रोटीथीरिया का विकास हुआ। प्रोटीथीरिया की बात करें इसका विकास जो है ये सरीसृपों में हुआ था, सरीसृपों से। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंडे देने वाले निम्न कोटि के स्तनधारियों को प्रोटीथीरिया कहा जाता है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। और मानव की उत्पत्ति जो कि प्लायोसिन शक में हुआ। मछलियों का युग जो कि डिवोनियन शक में का हुआ है। और स्तनियों के लक्षण सर्वप्रथम जो है पोलिकोसॉरस में प्रकट हुआ है। मानव जाति का विकास क्रम जो है मछली, उभयचर, सरीसृप और मानव है। अगला प्रश्न है कि मोती के उत्पादन करने वाले जंतु किस संघ के होते हैं? मोती का उत्पादन करने वाले जंतु जो है ये मोलस्का संघ के होते हैं। मोलस्का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इस संघ में जो है जंतु अपने चारों ओर कठोर आवरण का निर्माण करता है जिसे जो है कवच कहते हैं। ये जो है कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। घोंघा, सिप्पी, कौड़ी, सिपिया शंख, ऑक्टोपस, यूनियो ये सभी जो है इसी संघ के जो है जंतु हैं। खटमल, जूत, तितली, मच्छर, सिंह, मछली आर्थ्रोपोडा संघ में आते हैं। और केचुआ, जोंक ये सभी जो है एनिलिडा संघ में आते हैं। निडेरिया संघ में जो है यूस्पॉन्जिया, यूप्लेक्टेला, हाइड्रा, मूंगा जेली फिश ये सभी आते हैं। अगला प्रश्न है कि शल्की उपकला की कोशाएँ होती है। शल्की उपकला की कोशाएँ जो होती है ये चपटी और टाइल जैसी होती है। चपटी और टाइल ऑप्शन सी इसका राइट आंसर जाएगा। तंत्रिका कोशिका शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है और सबसे बड़ा कोशिका जो कि ऑस्ट्रिड का अंडा होता है। सबसे छोटी कोशिका जो कि माइकोप्लाज्मा होता है। अगला है कि शेरों पर नजर रखने हेतु सिंह सूचना ऐप ये जो है किसने लॉन्च किया? शेरों पर नजर रखने हेतु सिंह सूचना।
अगला प्रश्न है कि शेरों पर नज़र रखने हेतु सिंह सूचना ऐप ये जो है
लॉन्च किया है? ये किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया है? शेरों पर नजर रखने हेतु सिंह सूचना ऐप जो है ये गुजरात के द्वारा लॉन्च किया गया है। गुजरात, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी गुजरात इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इस ऐप के माध्यम से जो है आम व्यक्तियों द्वारा शेर देखे जाने पर रिपोर्ट जो है सीधे वन विभाग को दी जाती है। अगला है कि सदीर किस नृत्य शैली का प्राचीन नाम है? सदीर की बात करिए जो है भारतनाट्यम का जो है प्राचीन नाम है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और भारतनाट्यम जो कि तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। दसियट्टम सदीर भारतनाट्यम ये जो है भारत का प्राचीन शास्त्रीय नृत्य है। संगीत नाटक अकादमी के अनुसार जो है वर्तमान में भारत में 8 शास्त्रीय नृत्य है। भारतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथकली, मोहिनीअट्टम, ओडिसी, मणिपुरी, कथक और जो है ये सत्रिया है। भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय ने जो है छऊ नृत्य को भी शास्त्रीय नृत्य का दर्जा दिया है। rukmini देवी अरुंडेल भारतनाट्यम के प्रसिद्ध नृत्यांगना है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, सभी जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है टॉपिक था। अगला है कि CTBT ये जो है comprehensive nuclear test ban treaty ये जो है कब अस्तित्व में आया? CTBT की बात करें ये जो अस्तित्व में आया है ये 1996 में आया है, 1996, ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इस संधि में जो है परमाणु परीक्षण को प्रतिबंधित करके परमाणु प्रसार को रोकने की व्यवस्था की गई है। परमाणु अप्रसार संधि इसकी शुरुआत जो है 1968 ईस्वी में किया गया था और NPT को जो है लागू 1970 में किया गया। NPT के सदस्य देशों की संख्या जो कि 191 है। अगस्त 2022 के अनुसार जो है अब तक के 183 देशों ने जो है इस संधि पर हस्ताक्षर किया है। अगला प्रश्न है कि सुमेलित नहीं है, इसका जो है चयन करना है, कौन जो है इसमें सुमेलित नहीं है। पहला है 16 अक्टूबर विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है 16 अक्टूबर को, तो ये सही है। 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया जाता है और 8 अक्टूबर को जो है भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। तो ये तीनों कथन जो है ये सही है। 5 अक्टूबर की बात करें तो 5 अक्टूबर को जो है विश्व शिक्षक दिवस प्रतिवर्ष जो है मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर जो है सुमिलित नहीं, ऑप्शन डी हो जाएगा। और यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस की बात करें ये जो है 1990 ईस्वी से मनाया जा रहा है और ये जो 1 अक्टूबर को जो है वृद्धजन दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि सजन प्रकाश किससे संबंधित है? साजन प्रकाश की बात करें, साजन प्रकाश का संबंध जो है ये तैराकी से, तैराकी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और मैरी कॉम विजेंद्र सिंह ये जो भारतीय मुक्केबाज हैं। मेजर ध्यानचंद जो कि हॉकी के जादूगर कहे जाते हैं। अगला प्रश्न है कि लोकसभा के प्रथम महिला महासचिव थी। लोकसभा के प्रथम महिला महासचिव की बात करें ये जो स्नेहलता श्रीवास्तव थी, स्नेहलता श्रीवास्तव, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, स्नेहलता श्रीवास्तव। BS Rama Devi जो कि राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव थी। दिल्ली की पहले महिला मुख्यमंत्री जो कि सुषमा स्वराज थी। अमृता प्रीतम जो कि साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला थी और इन्हें जो 1956 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। अगला मोसाद किस देश की गुप्तचर संस्था है? मोसाद की बात करें तो ये जो है इजराइल की गुप्तचर संस्था है।
इजराइल। ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इराक की गुप्तचर संस्था जो कि अल मुखबरात है। अमन जो कि इजराइल की सैन्य खुफिया एजेंसी है। भारत की गुप्तचर संस्था जो है ये रॉ है, आईबी है, सीबीआई है या एनआईए है। अगला प्रश्न है कि भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर जनरल की बात करें ये जो है ऑर्नबॉर्न स्मिथ थे। ऑर्नबॉर्न स्मिथ ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बात करें आरबीआई की तो इसके गवर्नर के रूप में जो है इनका कार्यकाल ऑर्नबॉर्न स्मिथ का ये जो है ऑसबर्न स्मिथ का ये 1935 से 37 तक थे। सर CD Deshmukh जो कि आरबीआई के प्रथम भारतीय गवर्नर थे और इनका कार्यकाल 1947 से 49 तक था। सर बेनेगल रामा राव ये जो है 1949 से 57 तक आरबीआई के गवर्नर रहे थे। अगला प्रश्न है कि जैन परंपरा के अनुसार पहले तीर्थंकर जो है कौन थे? जैन परंपरा के आधार पर जो है पहले तीर्थंकर ये जो है ऋषभदेव थे। ऋषभदेव ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ऋषभदेव को जैन धर्म का संस्थापक भी माना जाता है। ऋषभदेव का जन्म जो अयोध्या के इक्ष्वाकु वंश में हुआ था। ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह जो है ये सार था और ऋषभदेव को आदिनाथ नाम से भी जाना जाता है। अगला है मोहम्मद गौरी ने। अगला प्रश्न है कि मोहम्मद गौरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था? मोहम्मद गौरी ने जयचंद को बात करें तो ये जो है चंदावर का युद्ध जो कि 1194 में हुआ था, इस युद्ध में मोहम्मद गौरी ने जयचंद को पराजित किया था। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और प्रथम जो है तराइन का युद्ध ये 1191 में मोहम्मद गौरी इसमें पराजित हुआ था। तराइन के द्वितीय युद्ध में जो है गौरी ने जो है पृथ्वीराज चौहान तृतीय को पराजित कर दिल्ली और अजमेर पर जो है कब्जा किया था। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित होने वाला प्रथम यूरोपीय था। इसका में जो है प्रथम यूरोपीय ये जॉर्ज यूले था। जॉर्ज यूले ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इन्होंने जो है कांग्रेस की 1888 ईस्वी में इलाहाबाद अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे। कांग्रेस की स्थापना के समय जो है वायसराय ये लॉर्ड डफरिन था। कांग्रेस की स्थापना जो कि 28 दिसंबर 1885 ईस्वी में बॉम्बे के गोकुल तेज प्रताप संस्कृत विश्वविद्यालय महाविद्यालय में हुआ था। और एओ ह्यूम को जो है कांग्रेस का संस्थापक माना जाता है। नेक्स्ट है कि 20 अगस्त 1917 के सुधारों की घोषणा को जो है जाना जाता है। इस घोषणा को जो है ये मॉन्टेस्क्यू घोषणा के नाम से जाना जाता है। मॉन्टेस्क्यू ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। 20 अगस्त 1917 के सुधारों की घोषणा को मॉन्टेग्यू घोषणा के नाम से जाना जाता है। और 20 अगस्त को घोषणा किया गया कि भारत में सुधार का उद्देश्य धीरे धीरे उत्तरदायित्व प्रदान करना है। मॉन्टेग्यू जो है भारत के गृह सचिव था और उस समय जो भारत के वायसराय ये चेम्सफोर्ड था। इस कारण जो भारत का परिषद एक्ट 1919 को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है। और 1919 के जो है भारतीय परिषद एक्ट द्वारा राज्यों में द्वैध शासन लागू किया गया था।
अगला प्रश्न है कि हिंद स्वराज नामक पुस्तक किसने लिखी थी? हिंद स्वराज नामक पुस्तक की बात करें तो ये जो महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखा गया था। महात्मा गांधी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंडियन ओपिनियन समाचार पत्र जो कि गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में 1903 से जो है निकालना प्रारंभ किए गए थे। मांडले जेल में रहकर जो है बाल गंगाधर तिलक ने गीता रहस्य पुस्तक की रचना की थी। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। और अनहैप्पी इंडिया ये लाला लाजपत राय की पुस्तक है। भारतीय सेवक संघ की स्थापना जो कि 1905 ईस्वी में गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन जो है अलीपुर बम षड्यंत्र।
अगला प्रश्न है इनमें से कौन जो है अलीपुर जो है बम षड्यंत्र में शामिल था। अलीपुर बम षड्यंत्र की बात करें तो इसमें जो है ये अरविंद घोष शामिल थे। अरविंद घोष, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अरविंद घोष और जो है बरिंद्र कुमार घोष ये दोनों जो है अलीपुर बम षड्यंत्र में संबंधित थे। और अलीपुर बम जो है प्रकरण इसे जो मनिकटोला बम प्रकरण के नाम से भी जाना जाता है। यतीन्द्र नाथ दास की मृत्यु जो कि 13 सितंबर 1929 ईस्वी में भूख हड़ताल के बाद हो गई थी और 63 दिनों तक भूख हड़ताल जेल में जो है सुधारों को लेकर ये जो है भूख हड़ताल किया गया था। काकोरी रेल कार्रवाई जो कि 9 अगस्त 1925 ईस्वी को हुआ था। अलीपुर बम षड्यंत्र जो कि 1908 में हुआ था। और अरविंद घोष के बारे में कहा जाता है कि यह जो है गरम दल के पहले जो है नेता थे जिन्होंने जब बाद के समय में शांति का रास्ता अपना लिया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे जो है काला पैगोडा के नाम से जाना जाता है? काला या फिर श्याम पैगोडा के नाम से जाना जाता है। और ये जो है ये कोणार्क के सूर्य मंदिर को जाना जाता है। सूर्य मंदिर महाबलीपुरम में स्थित है जिसे जो है रथ मंदिर भी कहा जाता है। सूर्य मंदिर को जो है नरसिंह वर्मन प्रथम द्वारा बनवाया गया। और कश्मीर के मार्तंड मंदिर जो कि सूर्य मंदिर है इसका निर्माण जो है ललिता आदित्य मुक्तापीड द्वारा बनवाया गया था। और मोढेरा के सूर्य मंदिर का निर्माण जो कि गुजरात के चालुक्य शासक ने कराए थे। देवगढ़ का मंदिर का निर्माण जो कि गुप्त काल में हुआ था। और देवगढ़ मंदिर नागर शैली का जो है भारत में प्रथम मंदिर माना जाता है। अगला कि राष्ट्रीय कांग्रेस कार्यकारी समिति इसने जो है भारत छोड़ो नामक आंदोलन का अनुमोदन कहाँ किया था? इसका अनुमोदन जो है ये वर्धा में किया था। वर्धा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार जो है 14 जुलाई 1942 ईस्वी को वर्धा में कांग्रेस कार्य समिति की बैठक हुई जिसमें जो महात्मा गांधी के नेतृत्व में भारत छोड़ो आंदोलन चलाने का निर्णय लिया गया था। और 8 अगस्त 1942 ईस्वी को महात्मा गांधी ने बॉम्बे के ग्वालियर टैंक से जो है भारत छोड़ो आंदोलन की घोषणा करते हुए करो या मरो का नारा दिया था। और 9 अगस्त 1942 ईस्वी को ऑपरेशन जीरो our के तहत जो है महात्मा गांधी सहित जो है अधिकांश कांग्रेसी नेता जो कि गिरफ्तार कर लिए गए और महात्मा गांधी को जो है गिरफ्तार करके पूना के आगा खां के महल में जो है रखा गया था। राजेंद्र प्रसाद को गिरफ्तार करके जो है पटना के बांकीपुर जेल में रखा गया था और जयप्रकाश नारायण को हजारीबाग के जेल में भगाकर जो है नेपाल जेल में रखा गया। वहाँ से जो है वो भागकर नेपाल चले गए थे, जहाँ पर जो आज़ाद दास्ता का गठन किया था और जिसका उद्देश्य था अंग्रेजी सरकार को क्षति पहुँचाना। भारत छोड़ो आंदोलन के समय जो है उषा मेहता कांग्रेस रेडियो का संचालन करती थी और भारत छोड़ो आंदोलन को जो है हम अगस्त क्रांति 1942 के आंदोलन तथा नेतृत्वविहीन आंदोलन के नाम से भी जानते हैं। अगला के निम्न में से कौन सी जोड़ी जो है ये सही है? इसमें जो सही जोड़ी है चेम्सफोर्ड रॉलेट एक्ट से संबंधित है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और रॉलेट एक्ट की बात करिए जो 1919 ईस्वी में पारित किया गया था। इसके तहत जो संदेह के आधार पर जो है किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जा सकता था। रॉलेट एक्ट की बात करें ये जो है काला कानून के नाम से भी जाना जाता था। द्वितीय गोलमेल सम्मेलन में जो है कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधित्व करने वाले जो कि महात्मा गांधी जी थे। ये सारे पॉइंट्स आप लोग याद रखिएगा। अगला कि निम्न में से आग्नेय शैली कौन सी है? आग्नेय शैली की बात करें तो आग्नेय शैली जो है ये ग्रेनाइट है। ग्रेनाइट ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी की सतह के कठोर भाग को चट्टान कहते हैं और उत्पत्ति के आधार पर चट्टान तीन प्रकार के होते हैं, आग्नेय, अवसादी और कायांतरित चट्टान। आग्नेय चट्टान यह जो है मैग्मा या लावा के जमने से बनती है। आग्नेय चट्टान जो कि ग्रेनाइट, बेसाल्ट, गैब्रो, पैगमाराइट आदि का जो है संचरणा करती है। आग्नेय चट्टान से जो है चुंबकीय लोह, निकेल, तांबा, सीसा, जस्ता, क्रोमाइट, मैंगनीज, सोना, प्लेटिनम आदि जो है इसमें पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत ये जो है स्वतंत्र भारत की सबसे पहली बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी है? स्वतंत्र भारत की सबसे पहली जो है बहुउद्देशीय परियोजना ये दामोदर नदी घाटी परियोजना है। तो ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और दामोदर घाटी बहुउद्देशीय परियोजना ये जो है 1948 में निर्माण किया गया। भाखड़ा नागल सतलज नदी पर अवस्थित है और भाखड़ा नागल जो कि भारत की सबसे ऊंची कंक्रीट बांध है। हीराकुंड बांध जो कि महानदी पर है। हीराकुंड बांध विश्व का सबसे लंबा नदी बांध है जो कि 4800 मीटर का है। नागार्जुन सागर बांध जो कि आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी पर जो है स्थित है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला निम्न में से वे पहाड़ियाँ कौन सी है जो कि पूर्वी और पश्चिमी घाटों को जोड़ती है? पूर्वी और पश्चिमी घाट को जोड़ने वाली पहाड़ियाँ जो कि नीलगिरी पहाड़ियाँ है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और तमिलनाडु राज्य में नीलगिरी के दक्षिण भाग में जो है पालघाट है। पालघाट जो कि गए पश्चिमी और पूर्वी घाट को मिलन स्थल कहा जाता है। नीलगिरी पर्वत जो है पूर्वी और पश्चिमी घाट के बीच स्थित है। नीलगिरी जो कि चार्नोफाइट पठार यानी पत्थर से बना हुआ है। इस पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी जो कि डोडा बेटा है ये 2637 मीटर ऊंची है। डोडा बेटा जो कि दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है और इस पर जो है ऊँट कमंड की पहाड़ियाँ भी है। अगला प्रश्न है कि आईपीएल के सबसे मूल्यवान फ्रेंचाइजी जो है ये कौन सी है? मूल्यवान फ्रेंचाइजी की बात करें तो मूल्यवान फ्रेंचाइजी जो है ये चेन्नई सुपर किंग है। चेन्नई सुपर किंग ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा।
CSK जो कि 212 मिलियन डॉलर की ब्रांड वैल्यू के साथ जो है सबसे मूल्यवान फ्रेंचाइजी है। अगला प्रश्न है कि भारत कैसा राज्य है। भारत की बात करें तो भारत जो है एक कल्याणकारी राज्य है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कल्याणकारी। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के माध्यम से जो भारत में कल्याणकारी राज्य की स्थापना का प्रावधान किया गया है। और भारतीय संविधान के भाग 4 में अनुच्छेद 36 से 51 के बीच जो है नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख मिलता है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व और शासन का ये जो है मौलिक मूल तत्व है। भारतीय संविधान के भाग 4 को संविधान का सामाजिक और आर्थिक दर्शन कहा जाता है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व की बात करें तो ये जो है आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। अगला वार एंड पीस पुस्तक जो है ये किसके द्वारा लिखी गई है। वार एंड पीस पुस्तक की बात करें तो ये जो है लियो टॉलस्टॉय द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गोल्डन थ्रेशोल्ड जो कि सरोजिनी नायडू की पुस्तक है। गीतांजलि जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर की पुस्तक है। लेनिन की बात करें, लेनिन ये इसके पुस्तक जो है the war programme of the politics revolution. Lenin जो है ये 1917 में बोल्शेविक क्रांति के पश्चात तत्कालिक सोवियत संघ का प्रथम राष्ट्रपति बना। अगला है निम्न में से कौन सी जो है मध्य ये समवर्ती सूची के अंतर्गत आती है। समवर्ती सूची की बात करें इसके अंतर्गत जो है ये मजदूर संघ आती है। मजदूर संघ ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंतर्राज्यीय नदी परिषद जो कि इसका गठन का चर्चा जो है अनुच्छेद 262 में है। नागरिकता संघीय सूची का विषय है। और स्थानीय शासन जो कि राज्य सूची का विषय है। अखिल भारतीय मजदूर संघ कांग्रेस का प्रथम बैठक जो कि बॉम्बे में 1920 ईस्वी में लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में हुई थी। और संघ सूची में 98 विषय है। राज्य सूची में जो कि 59 विषय है। समवर्ती सूची इसमें जो है 52 विषय है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला वर्ष 1956 में भारत में राज्यों का पुनर्गठन जो है ये क्या आधार था, इसका पुनर्गठन का क्या आधार था। इसका आधार जो है ये भाषा था। भाषा ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 1956 में राज्यों के पुनर्गठन का आधार भाषा था। आंध्र प्रदेश देश का प्रथम राज्य था जो कि अक्टूबर 1953 ईस्वी में भारत के भाषा के आधार पर जो है राज्य बना था। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष जो कि फजल अली थे। और धर्म के आधार पर भारत पाकिस्तान दो देश बनाया गया। कर्म करना ही धर्म है। और राज्य का विकास और एकता का आधार जो है केवल भाषा ही नहीं हो सकता। आंध्र प्रदेश राज्य से तेलंगाना जो कि 2014 में अलग हुआ था। अगला किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा संसद के मतदान की आयु जो है कम करके ये 21 से 18 कर दिया गया था। 21 से 18 जो है ये 61वां संविधान संशोधन के द्वारा 1989 में जो है मतदान की आयु 1989 में जो है मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर जो है 18 वर्ष कर दिया गया था। तो 61वां संविधान संशोधन ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और मूल संविधान में जो है आयु मतदान की आयु ये 21 वर्ष रखा गया था। 1989 में 61वें संविधान संशोधन द्वारा जो है 18 वर्ष ये राजीव गांधी की सरकार में कर दिया गया। और भारत जो है विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश माना जाता है। 44वां संविधान संशोधन द्वारा जो है राष्ट्रपति साधारण विधेयक को पुनः जो है विचार के लिए लौटा सकता है। अगला कि आर्थिक सुधार के प्रमुख घटक है। आर्थिक सुधार के प्रमुख घटक की बात करें ये जो है अस्थिरीकरण कार्यक्रम और संरचनात्मक समायोजन, ये दोनों जो हो जाएगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में जो प्रति 1000 पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या है। इसमें जो है बिहार के लिंगानुपात की बात करें, ये जो है 2011 के अनुसार 918 है। 918 ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1000 पुरुषों पर महिलाओं का आबादी का लिंगानुपात कहते हैं। और भारत में जो है केरल राज्य का लिंगानुपात जो कि 1084 के साथ जो है पहले स्थान पर है। भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार लिंगानुपात 943 है। भारत में सबसे कम लिंगानुपात हरियाणा का है जो कि ये 879 है। अगला 2011 के जनगणना के अनुसार भारतवासियों की औसत आयु थी। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत की औसत आयु भारतवासियों की जो थी ये 64.6 वर्ष थी। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और विकसित देशों में जो है औसतन आयु 75 वर्ष से अधिक है। भारत में सबसे अधिक औसतन आयु केरल राज्य का है। वर्ल्ड बैंक 2023 में भारत के लोगों का औसत आयु जो कि 70.42 वर्ष है। स्वतंत्रता के समय जो है भारत के लोगों का औसत आयु जो था ये 32 वर्ष था। अगला है जम्मू और कश्मीर को जोड़ने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? ये जो है राष्ट्रीय NH 44 है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, राजमार्ग NH 44। Bharat की सड़क जो प्रणाली ये विश्व की दूसरी विशालतम प्रणालियों में से एक है। भारत में सड़कों की कुल लंबाई जो कि 34 लाख किलोमीटर है। देश में कुल यात्री यातायात का जो है 85%, ये माल यातायात का जो है 70% सड़क परिवहन के जरिए होता है। दिल्ली और लाहौर के मध्य जो है सदा ए सरहद और जो है श्रीनगर और मुजफ्फराबाद के मध्य करवा ए अमन की जो है बस सेवाएं उपलब्ध है। स्वर्णिम चतुर्भुज इसके अंतर्गत जो है देश के 4 महानगरों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई तथा कोलकाता को उच्च गुणवत्ता युक्त सड़कों से जोड़ा गया है और इसकी कुल लंबाई जो है ये 5846 किलोमीटर है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला महात्मा गांधी द्वारा जो है भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ ये किस वर्ष किया गया था? ये जो किया गया था ये 1942 को किया गया था। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 14 जुलाई 1942 को वर्धा में कांग्रेस कार्य समिति की हुई बैठक में जो है महात्मा गांधी के नेतृत्व में भारत छोड़ो आंदोलन का जो है चलाने का निर्णय लिया गया था। और महात्मा गांधी ने 8 अगस्त 1942 ईस्वी को बम्बई के ग्वालियर टैंक से भारत छोड़ो आंदोलन का घोषणा करते हुए ये नारा दिया था कि करो या मरो। 9 अगस्त 1942 ईस्वी को ऑपरेशन जीरो our के तहत जो महात्मा गांधी समेत भारत के सभी महत्वपूर्ण नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था और भारत छोड़ो का नारा यूसुफ मेहर अली ने दिया था। साइमन गो बैक का नारा जो है ये यूसुफ मेहर अली के द्वारा दिया गया था। अगला है कि समुद्री मार्ग से विश्व का परिभ्रमण सबसे पहले किसने किया? इसका जो है परिभ्रमण सबसे पहले ये मैगलेन के द्वारा किया गया था। मैगलेन ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भौगोलिक खोज की खोज खोज के द्वारा जो है नई दुनिया के लिए जो समुद्री मार्ग की खोज किया गया। और भौगोलिक खोज में जो है स्पेन, पुर्तगाल, इटली जैसे देशों ने प्रारंभ में सक्रिय भूमिका निभाई थी। और कोलंबस ने 1992 ईस्वी में जो है अमेरिका के लिए नई समुद्री मार्ग की खोज की थी। अगला प्रश्न है, अधिवक्ता संरक्षण विधेयक 2023 ये जो है किस राज्य ने पेश किया? ये जो है राजस्थान के द्वारा पेश किया गया था। तो राजस्थान ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यह विधेयक जो कि अधिवक्ताओं के खिलाफ आपराधिक घटनाओं की रोकथाम हेतु जो है पेश किया गया था। अगला प्रश्न है, किसने भारत की पहली क्षेत्रीय AI news anchor Lisa को जो है लॉन्च किया है? लीसा को जो लॉन्च किया है ये उड़ीसा टीवी ऑप्शन से इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 से जो है किसे सम्मानित किया गया? इससे जो है नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया गया। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और पीएम मोदी को जो है उनके असाधारण नेतृत्व एवं नागरिकों के बीच देशभक्ति की भावना को बढ़ावा देने के लिए ये जो है 1 अगस्त 2023 को लोकमान्य तिलक पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी के संस्थापक नेताओं में से जो एक थे, कौन थे? तो ये जो है ये भगत सिंह थे। भगत सिंह ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसकी स्थापना जो कि भगत सिंह के द्वारा 1928 में किया गया था। बहिष्कृत हितकारिणी सभा का गठन 1924 ईस्वी में BR Ambedkar के द्वारा किया गया था। जयप्रकाश नारायण ने जो है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन पटना में किया था। और सुभाष चंद्र बोस ने 21 अक्टूबर 1943 में आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया था। कैप्टन मोहन सिंह ने आज़ाद हिंद फौज के प्रथम डिवीजन का गठन किया था। इसके मुख्य प्रेरणा के स्रोत जो कि रास बिहारी बोस को माने जाते हैं। अगला है, अगस्त 1932 के रैमजे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक पंचाट के द्वारा जो है पहली बार एक पृथक निर्वाचन समूह बनाया गया। ये जो बनाया गया था ये अछूतों के लिए बनाया गया था। अछूत ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और 16 अगस्त 1932 ईस्वी को जो है इस सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा किया गया था। इस घोषणा के तहत जो है दलितों को हिंदुओं से जो है अलग रखकर उनकी अपनी अलग प्रतिनिधित्व देने की बात कही गई थी। और यह समझौता 24 सितंबर 1932 को हुआ था। अगला कि ये स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं, के प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा किसने की? इसकी घोषणा जो है ये CR दास के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। पंडित नेहरू और CR दास ने मिलकर जो 1923 ईस्वी में स्वराज पार्टी की स्थापना किया। स्वराज पार्टी का मुख्य उद्देश्य था चुनाव में भाग लेकर सदन के अंदर जाकर ब्रिटिश सरकार के वास्तविक रूप को जो है उजागर करना। CR दास ने कहा कि संपूर्ण भारत एक विशाल बंदी गृह है और CR दास खुदीराम बोस के मुकदमा में जो है पैरवीकार थे।
अगला प्रश्न है कि पिग्मीज निवासी है। पिग्मीज निवासी की बात करें तो ये जो है अफ्रीका की निवासी है, अफ्रीका, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। माओरी जो कि न्यूजीलैंड की जनजाति है। बुशमैन कालाहारी जो कि दक्षिण अफ्रीका के, पिग्मी या पिग्मीज ये जो दक्षिण अफ्रीका के कांगो जैर क्षेत्र के है। बदू जो कि अरब की है। सेकाई मलेशिया की है। बेद्दा श्रीलंका की, माया मैक्सिको की, मसाई अफ्रीका की, सेमांग मलेशिया की, अफरीदी जो कि पाकिस्तान की है और रेड इंडियन जो कि मध्य अमेरिका की है। ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। गारो जनजाति है। गारो जनजाति की बात करिए जो है मेघालय की जनजाति है, मेघालय, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गारो खासी जयंतिया जो कि जनजाति ये मेघालय की है। कचाटी बोडो जो कि असम की है। कुकी मैटी मैठी ये जो है मणिपुर की है। मिजो चकमा लाखर ये जो है मिजोरम की है। ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला निम्न में से कौन सा जो है केंद्रीय सरकार का कर नहीं है? इसमें केंद्रीय सरकार के कर की बात करें, आयकर है, सीमा शुल्क कर है, उत्पाद शुल्क है, लेकिन भूमि स्वराज जो है, भूमि राजस्व जो है ये केंद्रीय सरकार कर नहीं है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भू राजस्व राज्य सरकार का एक जो है स्रोत है। संविधान के केंद्र सरकार और राज्य सरकार के लिए जो है राजस्व के स्रोतों का प्रावधान किया गया है। कृषि पर जो है आयकर राज्य सरकार द्वारा लगता है। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 264 से जो है 300 के क के बीच वित्त राजस्व संविदा आदि का जो है उल्लेख मिलता है। आयकर, सीमा शुल्क, उत्पाद शुल्क ये जो है केंद्रीय कर है। अगला है कि स्वेज नहर किन दो समुद्रों को मिलाती है? स्वेज नहर की बात करें ये जो है भूमध्य सागर और लाल सागर को मिलाती है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भूमध्य सागर और लाल सागर। स्वेज नहर का निर्माण जो कि 1869 में हुआ था और स्वेज नहर का युद्ध जो है ये 1956 में हुआ था। स्वेज नहर को राष्ट्रीयकरण जो है 1956 ईस्वी में किया गया। और कील नहर जो कि उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ती है। कील नहर विश्व का सबसे व्यस्तम नहर है। राइन नदी जो कि विश्व का सबसे व्यस्त नदी है। उत्तरी अटलांटिक जलमार्ग विश्व का सबसे व्यस्त जलमार्ग है। पनामा नहर जो कि प्रशांत सागर और अटलांटिक सागर को जोड़ती है। संविधान का कौन सा भाग जो है राज्य नीति निर्देशक सिद्धांतों से संबंधित है? ये जो है भाग 4 है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के भाग 4 में अनुच्छेद 36 से 51 तक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन मिलता है। इस भाग के विरुद्ध जो है किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकता। भाग 3 में मौलिक अधिकार जो कि 12 से 35 अनुच्छेद तक है। भाग 2 में नागरिकता का प्रावधान है, ये अनुच्छेद जो है 5 से 11 तक है। और भाग 1 में संघ राज्य क्षेत्र का उल्लेख मिलता है जो कि अनुच्छेद 1 से 4 तक होता है। नीति निर्देशक तत्व जो कि आयरलैंड के संविधान से लिया गया, मौलिक अधिकार जो कि यूएसए से लिया गया है और एकल नागरिकता जो कि ब्रिटेन से लिया गया है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला है कि मुख्य आयरन और स्टील उद्योग किस पठार में जो है स्थित है? ये जो है छोटा नागपुर पठार में स्थित है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो है आयरन एवं स्टील उद्योग
ये जो है Tata iron and steel, Bokaro iron and steel, Rourkela iron and steel, Durga iron and steel, Burnpur iron and steel, ये सब कंपनियां जो है ये छोटा नागपुर क्षेत्र के आसपास स्थित है। सबसे महत्वपूर्ण आधारभूत उद्योग जो है आयरन एवं आयरन एंड स्टील उद्योग है। दामोदर घाटी क्षेत्र खनिज संपदा की दृष्टि से जो है भारत का सबसे महत्वपूर्ण है। छोटा नागपुर क्षेत्र के अंतर्गत जो है दामोदर घाटी क्षेत्र आता है। अगला, मांजली संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। ये जो है किस राज्य में स्थित है? ये जो है असम राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यह जो है विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। यह ब्रह्मपुत्रा नदी पर स्थित है। सबसे छोटा नदी द्वीप जो कि भारत और विश्व, ये उमानंदा ब्रह्मपुत्रा नदी पर जो है स्थित है। उमानंदा द्वीप का जो है दूसरा नाम म्यूर द्वीप है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। और फ्रेंड आज के इस वीडियो में जो है टोटल 100 प्रश्न थे, हमने जो है सभी को डिटेल के साथ कवर कराया है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड अब हम अगले वीडियो में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। और फ्रेंड आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड अगले वीडियो में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।